देखो, हम इतनी दूर आए हैं, जो चीज़ें मैं देखने जाती हूँ और मैं अपने बच्चों से बहुत प्यार करती हूँ, अपने परिवार से, माँ से शेयर करना। आप चाहते हो कि मैं आपसे हर बात अपनी शेयर करूँ, सुख की, दुख की, हर बात मैं आपके साथ शेयर कर को बता देते हैं तो आप कहते हैं कि वो काम पूरा नहीं होता। हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में और आज के व्लॉग में मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। बहुत से मैसेज और कमेंट आए हैं कि दी आप क्यों गए हो, रिप्लाई नहीं कर रहे हो, अहंकार है आप में और पता नहीं क्या क्या। सच में मैं देखूँ ना तो बहुत अजीब सा भी लगता है। देखो, मैं आपके साथ व्लॉग बनाती हूँ, आपके साथ अपनी लाइफ शेयर करती हूँ। ये भी है कि आप मेरी फैमिली हो और आपके साथ सारी चीज़ें शेयर करना। आप चाहते हो कि मैं आपसे हर बात अपनी शेयर करूँ, सुख की दुख की हर बात मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। लेकिन वो कहते हैं ना कि कुछ काम होने से पहले अगर हम किसी को बता देते हैं तो आप कहते हैं कि वो काम पूरा नहीं होता या मतलब ऐसा कुछ होता है। तो वही है कि कुछ चीज़ें हैं जो कि मैं नहीं चाहती कि जब तक हो कि मैं आप मतलब किसी को भी बताऊँ, तो इसीलिए मैं आपसे नहीं बताना चाहती थी। लेकिन थोड़ा सा वेट करो, आपको पता चल जाएगा। वैसे आपके ये भी हैं कि दी आप क्यों गए हो, बच्चों को छोड़ के क्यों चले गए हो, और मतलब बहुत नेगेटिव भी थे और पॉजिटिव भी कमेंट आए हैं। लेकिन मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि बच्चों को नहीं लेके आए क्योंकि बच्चों का स्कूल है, तो बीच में ऐसे स्कूल नहीं छुटवा सकती मैं बच्चों का। और अभी छुट्टियाँ भी हैं, लेकिन इतनी छुट्टियाँ नहीं होंगी कि हम मतलब कि जिस काम के लिए आए हैं उसके मतलब टाइम भी लग सकता है, तो फिर बच्चों को कैसे स्कूल मिस हो जाता उनका। तो ये बात है कि मैं बच्चों को और माँ को नहीं लेके आए हैं। लेकिन हाँ, बच्चों की आप चिंता बिल्कुल ना करें, वो बिल्कुल ठीक हैं और उनके ध्यान रखने के लिए हैं और माँ का भी, तो उसके लिए आप बिल्कुल बेफिक्र रहें कि मैं उनको छोड़ के यहाँ पे खुश हूँ या, या आप खुद इंजॉय कर रहे हो, बच्चों को नहीं लेके गए हो, तो उसके लिए आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। देखो, बच्चों से सब माँ बाप प्यार, और जो भी माँ बाप करते हैं ना, अपने बच्चों की खुशी के लिए करते हैं। और एक और बात, अगर हम सिर्फ घूमने आए होते तो मैं बच्चों को ज़रूर लेके आती, क्योंकि घूमना कुछ दिन के लिए होता है, तो हम बच्चों को साथ लेके आते और साथ में इंजॉय करते। तो ये बात तो है कि मैं आपको क्लियर कर दूं कि हम घूमने के लिए नहीं आए हैं सिर्फ। और क्योंकि बहुत से मैसेज ये भी आए थे कि दी आप इतनी दूर गए हो, सिर्फ वीडियो बनाने के लिए गए हो क्या? क्योंकि देखो, वीडियो से भी अलग भी एक काम होता है, और अगर हम काम में से टाइम निकाल के अगर वीडियो बनाते हैं तो इसमें कोई गलत चीज़ नहीं है। और मुझे अच्छा लगता है वीडियो बनाना, मेरी हॉबी है, इसलिए मैं वीडियो बनाती हूँ और अपनी लाइफ को आपके साथ शेयर करती हूँ व्लॉग्स में और इंस्टा पे वीडियो बनाती हूँ। और उस पर मतलब बहुत नेगेटिव भी आए थे कमेंट और पॉजिटिव भी आए थे, ये नहीं है कि सारे ही नेगेटिव थे, लेकिन मुझे इतनी एक्सपेक्ट नहीं किया था मैंने इतना कि नेगेटिव आप इतना बोल दोगे।
कि मतलब आप इंजॉय कैसे कर सकते हो। मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि आपको मेरी खुशी से खुशी नहीं हुई और दुख क्यों हुआ, पता नहीं, क्योंकि जो लोग मुझे बहुत पहले से जानते हैं उन्होंने मेरी लाइफ देखी है। बहुत ही सिंपल सी लाइफ जीना मैं पसंद करती हूँ, ज़्यादा वो उसकी मुझे बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है जो लोग मुझे पहले से जानते हैं। लेकिन अगर वो कहते हैं ना कुछ काम होता है, मतलब अब क्या ही बोलूँ मैं आपको, तो होता है भाई। और कोई भी माँ बाप अपने बच्चों से दूर नहीं होना चाहता जानबूझकर, तो बिल्कुल भी नहीं। और बच्चों की बात मैं आपको क्लियर करूँ एक बात और, देखो जब बच्चे बड़े होते हैं, हम बच्चों को हॉस्टल भी भेजते हैं, पढ़ने के लिए बाहर भी भेजते हैं, तो और हमारा मन नहीं लगता, मान लो, मान लेते हैं कि बाहर, तो हम इंडिया में रहते हैं, हमारे बच्चे बाहर रहते हैं, तो भी हम एडजस्ट करते हैं, क्योंकि बच्चे अपने सपने सेक्रीफाइस नहीं कर सकते और हर माँ बाप ये चाहता है कि वो ना करें। देखो दूर होते हैं बच्चे, छोटे भी बच्चे हॉस्टल में रहते हैं और माँ बाप अलग रहते हैं, लेकिन हमने ये तो है नहीं कि हमने बिल्कुल ही अपने बच्चों को छोड़ दिया है। और लेकिन वही मैं आपको एक पॉइंट बता रही हूँ कि बच्चे अलग होते हैं, बड़े बच्चे भी अलग होते हैं, छोटे भी हॉस्टल में भी पढ़ाई के लिए जाना पड़ता है। और ये नहीं कि हमेशा एक साथ रहते हैं, वो सिर्फ हम बच्चों का बचपन होता है जब वो बिल्कुल छोटे होते हैं तो माँ बाप के साथ रहते हैं, लेकिन बड़े होने के बाद तो जाना ही पड़ता है बच्चों को अलग पढ़ाई के लिए, या मतलब कुछ ही ऐसे होते हैं कि जो साथ रह पाते हैं, लेकिन बच्चों को अपने सपने पूरे करने का पूरा हक है। मैं नहीं कहती कि बच्चों को अपने माँ बाप से दूर नहीं रहना चाहिए। देखो कुछ चीज़ें होती हैं, काम होते हैं और उनके भी सपने हैं, वो क्या करना चाहते हैं लाइफ में। ये नहीं है कि हम उनको अपने बांध के रखेंगे अपने पास कि नहीं मेरे पास ही रहो, लेकिन चाहता तो हर माँ बाप है कि उनके बच्चे उनके साथ ही रहें, लेकिन कभी-कभी हो जाते हैं ऐसे हालात कि साथ नहीं रह पाते हैं, तो ये चीज़ है। लेकिन दूर रहने से ये नहीं है कि उनका प्यार कम हो गया है या प्यार ख़त्म हो गया है, प्यार था ही नहीं इसलिए वो दूर हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। देखो मुझे भी याद आती है अपने बच्चों की, परिवार की, लेकिन मुझे खुशी है कि मेरे बच्चे खुश हैं, मेरी डेली उनसे बात होती है। ये नहीं कि मैंने किसी और के भरोसे उनको छोड़ दिया है या उनकी कोई फ़िक्र ही नहीं है। तो ऐसे कमेंट ना करें आप मेरे बच्चों के लिए, ना कि मेरे लिए। और बाकी सब ठीक है और कुछ चीज़ें हैं आने कुछ टाइम के बाद आपको क्लियर मैं कर दूँगी, लेकिन क्योंकि अभी मुझे खुद ही नहीं पता है कि मैं यहाँ पे सेटल की जो पूछ रहे थे कि आप वहीं पे सेटल हो गए, क्योंकि अभी मुझे खुद नहीं पता, मुझे भी कुछ चीज़ें देखनी है, क्योंकि मेरे लिए बहुत ही मुश्किल है अपने इंडिया को छोड़ना <laughs> और कहीं बाहर रहना, सच में बहुत मुश्किल है। लेकिन अभी मुझे नहीं पता, सच बताऊँ तो, कि मतलब अभी मुझे नहीं पता है कि मैं यहाँ पे मतलब रह पाऊँगी या नहीं, क्योंकि जब तक हम अपना नहीं बनाएँगे तब तक बच्चों को कैसे लेके आ सकते थे साथ में। तो पहले मुझे ही ये देखना था कि मैं यहाँ पे रह सकती हूँ या नहीं। तो मेन रीज़न मेरा ये है यहाँ पे आने का कि पहले मुझे देखना है और हस्बैंड तो पहले भी आ चुके हैं, उनका काम होता है तो इसलिए वो आए हैं और मैं उनके साथ आई हूँ। तो सारा ये है कि काम से आए हैं और अगर हमें टाइम मिलता है तो हम घूमते हैं, एंजॉय करते हैं। तो इसमें मुझे नहीं लगता कि कुछ गलत है कि हम एंजॉय कर रहे हैं अकेले, क्योंकि काम के साथ टाइम मिलता है तो हर इंसान को हक है कि वो एंजॉय करे, घूमे फिरे, देखे। अब इतनी दूर से आए हैं तो ये तो है नहीं कि घर पे ही बैठे रहेंगे, टाइम मिलता है तो बाहर जाते हैं, घूमते हैं। और मैं अपनी जो करती हूँ वो आपके साथ शेयर करती हूँ अपना पूरा रूटीन। जहाँ भी जाते हैं घूमने व्लॉग बनाती हूँ। तो मतलब आप ये देखो, हम इतनी दूर आए हैं, जो चीज़ें मैं देखने जाती हूँ उस पल को मतलब इंजॉय करना एक साथ और एक साथ आपके लिए रिकॉर्ड करती हूँ मैं, क्योंकि अपना जो टाइम होता है ना, कहीं भी जाएं हम या घर पे रहें, क्योंकि टाइम से कीमती कुछ भी नहीं है लाइफ में, कुछ भी मैं तो मानती नहीं हूँ। अगर हम किसी को अपना टाइम दे रहे हैं तो वो मतलब बहुत बड़ी चीज़ है। और मैं अपना पूरा कैप्चर करती हूँ आप लोगों के लिए। कई ने ये भी कमेंट किए थे कि आप कैसे हो, बाहर गए हो घूमने, अपना एंजॉय करो या वीडियो में ही लगे रहते हो। मतलब आपको यही नहीं पता क्योंकि मैं वीडियो को एंजॉय करती हूँ। ये नहीं है कि मेरे पर पाबंदी है कि मजबूरी है या स्ट्रेस है, उससे मैं वीडियो नहीं करती क्योंकि मुझे खुशी मिलती है और तभी मैं कैप्चर करती हूँ और मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है बस। तो ये ना बोलें कि आप वीडियो कैसे बना रहे हो, आप इंजॉय करो, आपका ध्यान तो वीडियो में है और किसी चीज़ में है ही नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं पूरा इंजॉय करती हूँ, देखती हूँ चीज़ें और आपके साथ शेयर करती हूँ, सारी चीज़ों को कैप्चर करती हूँ कि यहाँ गए ऐसा लगा वो तो सब। तो आप ये टेंशन ना लो कि मैं इंजॉय नहीं कर रही हूँ उस पल को, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और बाकी सब धीरे धीरे मैं आपके साथ शेयर कर ही रही हूँ, कहाँ गए जा रहे हैं, क्या काम है। और ये काम से आए हैं और वो काम मैंने आपको बता दिया, जब तक नहीं हो पाता मैं शेयर नहीं कर सकती। और यहाँ पे रहने का अभी कुछ नहीं पता क्योंकि अभी काम का पता नहीं कितना टाइम लगेगा होने में, और उसके बाद ही देखते हैं क्या रहता है क्या नहीं, आपके साथ शेयर करूँगी। और और बाकी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपना सारा रूटीन और उसको आप इंजॉय करें जब तक कुछ चीज़ें क्लियर नहीं हो जाती। उसके लिए मैं आपको अभी कुछ बता नहीं सकती हूँ, ना ही वापस आने का भी कुछ बता सकती हूँ क्योंकि मुझे ही नहीं पता है अभी। तो जैसे भी जो भी होता है आपके साथ शेयर करूँगी। बस मैं यही कहना चाहूँगी कि आप टेंशन ना लें किसी भी चीज़ की, जब तक अभी नहीं पता कब तक हैं और यहाँ ही रहेंगे ये भी नहीं पता अभी, क्योंकि मुझे ही नहीं पता कि मेरा मन लगेगा। अभी तक तो ठीक है, लेकिन आगे का भी कुछ नहीं कह सकते। तो वो चीज़ें मैं आपके साथ आगे शेयर करूँगी जो भी होता है। और तब तक आप इंजॉय करिए मेरे व्लॉग्स को, क्योंकि डेली रूटीन मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और कहाँ जा रहे हैं वो भी, तो उस चीज़ को एंजॉय करो, क्योंकि मैं अपना टाइम निकाल के आपके साथ अपना मतलब जहाँ भी जाते हैं अपना पूरा कैप्चर करती हूँ, चीज़ें दिखाती हूँ आपको। तो आप उस चीज़ को एंजॉय करें और बने रहें मेरे व्लॉग्स में, और लाइक शेयर किया करें व्लॉग को, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि जब भी मैं व्लॉग अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं आप सबसे जल्दी एक न्यू व्लॉग में। Thank you.